Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, welcome back to our channel. पिछली क्लास में हम एक्सरसाइज 5 पॉइंट से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लिए थे। आज हम देखेंगे कि कैसे complex numbers को पोलर फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है और ये भी देखेंगे कि कैसे आर्गूमेंट फाइंड आउट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले polar representation of a complex number. तो हमें पता है कि जैसे कार्टेशियन फॉर्म में हम कोऑर्डिनेट ले लेते हैं एक्स और वाई, वैसे ही पोलर फॉर्म में हम क्या कोऑर्डिनेट लेंगे, आर और थीटा। तो यहाँ पे हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं कि कैसे। यहाँ पे हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये हमारा ओ पी एक लाइन है। अब यहाँ पे क्या है कि हमें पोलर रिप्रेजेंटेशन के लिए एक जनरल फॉर्मेट लाना है, तो कैसे आएगा उसको देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये थीटा है, तो थीटा के सामने वाला जो साइड होता है उसको क्या बोलते हैं, पी परपेंडिकुलर। नीचे वाला साइड जो होता है उसे क्या बोलते हैं, बेस बी। और 90 डिग्री के ठीक सामने वाला हमारा क्या होता है, एच। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम कॉस थीटा फाइंड करते हैं। तो कॉस थीटा हमारा क्या होता है, बी बाई एच। तो यहाँ पे हमारा बी क्या है, एक्स, और एच हमारा क्या है, आर। इस केस में हमारा आर कुछ नहीं है। आर जब भी निकालने बोले तो आप मॉडुलस ऑफ जेड कर सकते हैं, मतलब complex numbers का मॉडुलस फाइंड आउट कर दीजिएगा तो आसानी से आपको आर का वैल्यू निकल जाएगा। मैं आर को भी डिराइव करके दिखाऊंगा। तो यहाँ से हमारा एक्स क्या आ जाएगा, x equals r cos theta. इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर वन। फिर हम निकालेंगे साइन थीटा। साइन थीटा हमारा क्या होता है, पी बाई एच। तो यहाँ पे हमारा पी क्या है, थीटा के सामने वाला साइड होता है, तो यहाँ पे क्या है, वाई, वाई, और हमारा एच क्या है, आर। तो यहाँ से हमारा वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो आर साइन थीटा। तो ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब हमें पता है कि z का फॉर्मेट हमारा क्या होता है, z equals x plus iota y। तो z equals x का वैल्यू हमारा क्या है, r cos theta. तो हम क्या लिख लेंगे, r cos theta. x के प्लेस पे क्या लिख लेंगे, r cos theta plus iota y का वैल्यू हमारा क्या है, r sine theta. यहां से हम क्या कर सकते हैं, r को कॉमन ले सकते हैं।
यहाँ से हम आर को कॉमन ले सकते हैं, तो क्या आ जाएगा हमारा cos theta plus iota sine theta. तो ये जो हमारा फॉर्मेट आया है यही हमारा क्या है, polar representation, polar representation, polar representation of a complex number. तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी complex numbers को पोलर फॉर्म में बदल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या है, आर और थीटा, तो इसको कैसे फाइंड आउट करते हैं उनको देखते हैं। अब देखते हैं आर को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जब भी आर को फाइंड आउट करने के लिए मैं डिराइव कर देता हूँ, तो इसके लिए क्या कर दीजिए, सबसे पहले आप इक्वेशन फर्स्ट का स्क्वायर कर दीजिए प्लस इक्वेशन सेकेंड का स्क्वायर कर दीजिए। जब इन दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर देंगे तो आपको आर का वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा। तो क्या है हमारा इक्वेशन फर्स्ट का एल एच एस एक्स, तो हो जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस वाई है तो वाई का square equals R square cos square theta plus R square sine square theta. X square plus Y square equals, तो यहाँ से हमारा क्या कॉमन आ जाएगा, आर स्क्वायर, तो हो जाएगा हमारा cos square theta plus sine square theta. तो हमें पता है कि cos square theta plus sine square theta किसके बराबर होता है, वन के इक्वल होता है। तो यहाँ पे हम वन आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, आर एक्स स्क्वायर के ये बराबर आ जाएगा x square plus y square. अगर यहाँ से हमें आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो ये स्क्वायर इस तरफ जाएगा तो क्या बन जाएगा, root, root under x square plus y square. तो जब भी आपको आर फाइंड आउट करना हो तो आप क्या कर सकते हैं, root under x square plus y square. यही हमारा मॉडुलस का भी, भी फार्मूला है। तो आप आसानी से आर जब भी निकालना हो तो आप complex numbers का क्या कर दीजिए, मॉडुलस फाइंड आउट कर लीजिए, आपको आर का वैल्यू आ जाएगा। अब देखते हैं कि हम थीटा कैसे फाइंड आउट करेंगे। फॉर फाइंडिंग थीटा, आपको अगर थीटा फाइंड आउट करना है तो क्या कीजिए, इक्वेशन सेकेंड को आप डिवाइड कर दीजिए इक्वेशन फर्स्ट के साथ। तो हमारा इक्वेशन सेकेंड क्या था, आर साइन थीटा अपॉन ये क्या आ जाएगा हमारा R cos theta equals Y upon x.
तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, sine theta upon cos theta क्या होता है हमारा, टेन थीटा। तो tan theta equals y upon x. तो यहाँ से अगर आपको थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो क्या हो जाएगा, tan inverse y by x. तो इस प्रकार से आप आर और थीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखते हैं कि आर्गुमेंट कैसे फाइंड आउट करना है। तो आर्गुमेंट फाइंड आउट करने के लिए मैं यहाँ पे एक क्वाड्रेंट बनाया हूँ और इस क्वाड्रेंट के हेल्प से क्या करेंगे, आर्गुमेंट आसानी से क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। इसमें बस आपको यह पता लगाना है पड़ेगा बस कि ये कॉज किस क्वाड्रेंट में हमारा जेड मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर लाइज कर रहा है। तो जैसे यहाँ पे हमारा पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट क्या होता है, दोनों पॉजिटिव होते हैं इसमें एक्स और वाई। सेकेंड में हमारा माइनस प्लस होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा माइनस माइनस होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा प्लस और माइनस होता है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं, z इक्वल्स आपको दिया रहेगा x प्लस आयोटा y। तो आप यहाँ x देख लेंगे, y देख लेंगे, अगर ये दोनों प्लस प्लस में है तो हम समझ जाएंगे कि फर्स्ट क्वाड्रेंट का है। अगर हमारा फॉर एग्जाम्पल इससे पता चल गया कि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट का है। अगर हमारा z equals x plus minus iota y रहेगा तो हमारा यहाँ पे क्या है, x की वैल्यू पॉजिटिव में है, y की वैल्यू निगेटिव में है, तो प्लस और माइनस आ गया। तो कैसे समझ जाएंगे ये हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो हमें बस क्या करना है, क्वाड्रेंट सबसे पहले पहचान लेना है। तो क्वेश्चन में पहले ही पता चल जाएगा देख के कि x और y हमारा प्लस प्लस है या फिर प्लस माइनस है या फिर माइनस माइनस है या माइनस प्लस है, उस हिसाब से हम पता कर लेंगे कि हमारा क्वाड्रेंट कौन सा है। जब हमें क्वाड्रेंट पता चल जाएगा तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा आर्गुमेंट फाइंड आउट करना। अगर हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट आता है तो आर्गुमेंट निकालने का फॉर्मूला है थीटा, तो जो भी हमारा थीटा का वैल्यू आएगा वही हमारा आर्गुमेंट भी हो जाएगा। अगर हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट आता है तो आपको थीटा का जो वैल्यू आएगा तो उसको पाई माइनस थीटा कर दीजिएगा तो आपको आर्गुमेंट की वैल्यू आ जाएगी। अगर हमारा थर्ड क्वाड्रेंट आता है तो आपको थीटा में से पाई क्या कर देना पड़ेगा, माइनस कर देना पड़ेगा, तो आपको आसानी से आर्गुमेंट फाइंड आउट हो जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट के केस में। और अगर हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है तो टू पाई माइनस थीटा कर दीजिए, और थीटा निकालना तो आसान है। थीटा का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, tan inverse y by x. तो यहाँ से आप थीटा इस फॉर्मूले से पता कर लेंगे और यहाँ पे पुट कर देंगे। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आसानी से आर्गुमेंट फाइंड आउट करते हैं।
आप क्वाड्रेंट के लिए एक और बात याद कर सकते हैं कि साइन कॉस किस में पॉजिटिव होता है, किस में निगेटिव होता है। तो ये हमारा क्या है, जीरो डिग्री और इसको हम टू पाई लिख सकते हैं। ये हमारा पाई बाई टू है, ये हमारा पाई होता है, ये हमारा three pi by two, pi by two means ninety degree, ये हमारा वन एटी डिग्री, ये टू सेवेंटी डिग्री और ये जीरो डिग्री और थ्री सिक्सटी डिग्री। तो जो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है इसमें sine cos tan cosec sec cot सारे क्या होते हैं, पॉजिटिव। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारा क्या होता है, ऑल पॉजिटिव। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारा क्या होता है, छः के छः जो हमारे ट्राइगोनोमेट्री के हैं वो सारे पॉजिटिव होते हैं। हमारा जो सेकेंड क्वाड्रेंट है, सेकेंड क्वाड्रेंट में जो हमारा है बस साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है। Sine theta and cosec theta जो होता है वही बस पॉजिटिव होता है। हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में टैन थीटा और कॉट थीटा पॉजिटिव होता है। मतलब फर्स्ट में सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, सेकेंड में बस साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा टैन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी सारे क्या होते हैं, निगेटिव होते हैं। और हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट जो है उसमें क्या होता है कि हमारा कॉस थीटा और सेक थीटा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, बाकी सारे निगेटिव होते हैं। तो हमें याद रखना है कि किस क्वाड्रेंट में कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी पॉजिटिव और निगेटिव होता है। तो फर्स्ट में सारे पॉजिटिव, सेकेंड में साइन और कॉसेक पॉजिटिव, बाकी निगेटिव होते हैं। थर्ड में टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी सारे निगेटिव होते हैं। और फोर्थ में कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, बाकी सारे निगेटिव होते हैं। और ये हमारा आर्गुमेंट का फॉर्मूला है। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो हमारा आर्गुमेंट थीटा के बराबर हो जाएगा, सेकेंड में हमारा आर्गुमेंट पाई माइनस थीटा हो जाएगा, थर्ड में हमारा थीटा माइनस पाई हो जाएगा और फोर्थ में हमारा टू पाई माइनस थीटा हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा और आसानी से क्या कर सकते हैं आप, आर्गुमेंट फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं एक्सरसाइज 5.2 जो हमारे एनसीईआरटी का है उसका क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। वैसे तो इस साल हमें पोलर रिप्रेजेंटेशन नहीं पढ़ना है, बस हमें मॉडुलस और आर्गुमेंट निकालने का आएगा 5.2 से। तो सीबीएसई वाले बस 5.2 में से बस मॉडुलस और आर्गुमेंट निकालना ही देखेंगे। और हमारा 5.2 में बस दो ही क्वेश्चन है जो हमारा मॉडुलस और आर्गुमेंट से पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो देखते हैं कि कैसे फाइंड आउट होगा। तो पहला क्वेश्चन क्या है, find the modulus and argument of the given complex number z equals minus one minus iota root three. तो इसको सॉल्व करने से पहले देख लीजिए हमें क्या दिया हुआ है। तो z का हमारा जनरल फॉर्मेट क्या होता है, x प्लस आयोटा वाई।
तो यहाँ से हमारा x का वैल्यू क्या हो गया, माइनस वन, और हमारा y का वैल्यू क्या हो गया, माइनस रूट थ्री। तो हमें सबसे पहले क्या फाइंड करना है, मॉडुलस, मतलब z का मैग्नीट्यूड। तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, x square plus y square, root under x square plus y square. तो हमारा यहाँ पे x का वैल्यू क्या है, माइनस वन का square plus minus root three का स्क्वायर। तो वन माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा और रूट माइनस रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री। तो यहाँ से हमारा वैल्यू आ जाएगा रूट फोर, और रूट फोर की वैल्यू किसके बराबर होती है, टू। तो यहाँ से हमें पता चल गया मॉडुलस ऑफ जेड किसके बराबर है, टू के बराबर है। तो मॉडुलस मीन्स मैग्नीट्यूड ही होता है, तो आसानी से आप क्या कर सकते हैं, root under x square plus y square के फॉर्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये तो हमारा हो गया मॉडुलस। अब क्या पूछा था, आर्गुमेंट। तो आर्गुमेंट के लिए सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि किस क्वाड्रेंट में है। तो हमारा क्वेश्चन देखिए, ये हमारा क्या है, एक्स भी माइनस और वाई भी माइनस, जेड हमारा क्या है, minus one minus iota root three. तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, माइनस माइनस, तो माइनस माइनस आ गया, तो ये हमारा किस क्वाड्रेंट में चला जाएगा, मीन्स थर्ड क्वाड्रेंट। और थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा आर्गुमेंट का क्या फॉर्मूला है, आर्गुमेंट निकालने का हमारे पास क्या फॉर्मूला है, थीटा माइनस पाई। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थीटा निकाल लेंगे। तो थीटा का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, tan inverse y upon x, mod में रखेंगे। अब यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, theta equals tan inverse y का वैल्यू हमारा क्या है, रूट माइनस का रूट अंडर थ्री, माइनस का रूट अंडर थ्री, और हमारा एक्स का वैल्यू क्या है, माइनस का one. Theta equal to tan inverse root three. और हम रूट थ्री को क्या लिख सकते हैं टेन के फॉर्म में, तो हमारा क्या आ जाएगा, theta equals tan inverse root three को क्या लिखा जा सकता है, कितने पे आता है, tan pi by three, means tan sixty degree पे हमारा क्या होता है, रूट अंडर थ्री वैल्यू आता है। तो हम इसको टेन के फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ से हमारा थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, theta equals pi by three.
तो हमारा तो थीटा का वैल्यू क्या आ गया है, पाई बाई थ्री। तो आर्गूमेंट हमारा क्या आ जाएगा, क्या होता है, थीटा माइनस पाई। तो थीटा हमारा क्या है, pi by three minus pi, नीचे कुछ नहीं तो आप वन ले सकते हैं, और यहाँ से एलसीएम लेंगे तो क्या आ जाएगा थ्री, तो पाई माइनस थ्री पाई। तो यहाँ से हमारा आर्गूमेंट का वैल्यू क्या आ जाएगा, minus two pi by three answer. तो इस क्वेश्चन का हमारा मॉडुलस का वैल्यू क्या आया है टू, और हमारा आर्गूमेंट का वैल्यू क्या आया है minus two pi by three. तो हमें बस क्या करना है, क्वाड्रेंट पहचान लेना है और फार्मूला अप्लाई कर देना है। तो इजी वे है आर्गूमेंट को फाइंड आउट करने का। अगला क्वेश्चन है हमारा, find the modulus and argument of the given complex number z equals minus root three plus iota. तो हमारा क्या है, इसमें से x का वैल्यू हमारा क्या आ गया माइनस का रूट थ्री और y का वैल्यू हमारा क्या आ गया वन। तो हमें सबसे पहले क्या निकालना है, मॉडुलस। तो मॉडुलस का हमारा क्या फार्मूला होता है, root under x square plus y square. तो हमें x पता है माइनस रूट थ्री का स्क्वायर और प्लस वन का स्क्वायर। तो हमारा क्या आ जाएगा three plus one equals root four, और रूट फोर का वैल्यू क्या है हमारे पास, क्या आ जाएगा टू। तो मॉडुलस तो फाइंड आउट हो गया, किसके बराबर है, टू के बराबर है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, आर्गूमेंट। तो आर्गूमेंट के लिए पता लगाना है कि ये किस क्वाड्रेंट में आएगा। तो z को देखिए, z हमारा क्या है minus root three plus iota, means ये हमारा क्या है माइनस और प्लस। तो माइनस और प्लस जो होता है वो किस क्वाड्रेंट में हमारा होता है, माइनस और प्लस, तो वो हमारा होता है सेकेंड क्वाड्रेंट में। किस क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट में। और हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट के हिसाब से आर्गुमेंट का फॉर्मूला क्या है, pi minus theta. Second quadrant में फॉर्मूला क्या है, पाई माइनस थीटा। तो हमें क्या करना है, वापस से थीटा का वैल्यू इस क्वेश्चन में भी फाइंड आउट करना है। और थीटा का हमारे पास फॉर्मूला क्या है, theta equals tan inverse y upon x. तो थीटा इक्वल्स y का वैल्यू हमारा यहाँ पे क्या दिया हुआ है, y हमारा क्या है वन, और हमारा x क्या है, माइनस का रूट थ्री मॉड के अंदर। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स, मोड के अंदर तो माइनस में क्या बन जाता है, प्लस, तो हमारा क्या हो जाएगा वन बाई रूट थ्री। और हम टेन को टेन के किस वैल्यू पे वन बाई रूट थ्री आता है, तो हमारा आता है पाई बाई सिक्स पे, मीन्स थर्टी डिग्री पे। तो क्या लिख सकते हैं, टेन पाई बाई सिक्स। तो यहाँ से हमारा थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स। तो हमें थीटा पता चल गया है कि हमारा थीटा का वैल्यू क्या है, पाई बाई सिक्स। अब क्या कर सकते हैं, आर्गुमेंट निकालना है बस। तो हमारा आर्गुमेंट का क्या फार्मूला है, पाई माइनस थीटा। तो पाई माइनस हमारा थीटा क्या है, पाई बाई सिक्स। तो हमारा क्या आ जाएगा, six pi minus pi upon six. LCM ले लेंगे तो क्या आ जाएगा सिक्स और सिक्स पाई माइनस पाई, तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स। तो इस तरीके से आप मॉडुलस और आर्गुमेंट क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। सीबीएसई ने इस बार पोलर रिप्रेजेंटेशन को हटा दिया है, तो 5.2 से इस बार बस मॉडुलस और आर्गुमेंट निकालना ही आएगा। तो सीबीएसई वाले बस मॉडुलस और आर्गुमेंट निकालने का क्वेश्चन ही बस बना देंगे, बाकी लोग पोलर रिप्रेजेंटेशन को भी सॉल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा एनसीईआरटी 5.2 का ही थर्ड क्वेश्चन है, convert the given complex number in polar form. तो आपको एक complex numbers दे दिया जाएगा और आपको पोलर फॉर्म में क्या किया जाएगा, रिप्रेजेंट करने को कहा जाएगा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा z क्या दिया हुआ है, z equals one minus iota. तो हमें क्या करना है, इसे पोलर फॉर्म में क्या करना है, कन्वर्ट करना है। तो पोलर फॉर्म के लिए हमारे पास क्या फॉर्मेट है, z equals r cos theta plus iota sine theta. तो ये हमारा पोलर फॉर्मेट है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, r और थीटा की वैल्यू क्या करनी है, फाइंड आउट कर लेनी है और यहाँ पे पुट कर देना है। तो ये हमारा पोलर रिप्रेजेंटेशन आ जाएगा, क्योंकि पोलर रिप्रेजेंटेशन में हमें r और थीटा के फॉर्म में लिखना पड़ता है। तो r निकालने का हमारे पास क्या फॉर्मूला है, root under x square plus y square. तो यहाँ पे हमारा इसमें x की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन, और हमारा y क्या आ जाएगा, माइनस वन। तो सॉल्व करते हैं, रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर, तो हमारा क्या आ जाएगा, रूट टू। तो यहाँ से हमारे r का वैल्यू क्या आ गया, रूट टू।
अगला है हमारा कि थीटा कैसे निकालेंगे। तो थीटा का फॉर्मूला हमारे पास क्या है, tan inverse y upon x. तो यहाँ से हमारा थीटा क्या आ जाएगा, tan inverse y का वैल्यू क्या है हमारा माइनस वन और x का वैल्यू क्या है वन। तो हो जाएगा हमारा tan इनवर्स वन, मॉडुलस में है तो ये माइनस प्लस बन जाएगा। और tan जो है वन कितने पे आता है, तो पाई बाई फोर पे, tan pi by four. तो थीटा इजकल टू क्या है, tan inverse tan pi by four. तो यहाँ पे हमारा देखिए कि tan जो है केवल और केवल क्या होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में ही पॉजिटिव होता है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है। लेकिन यहाँ से देखिए हमारा क्या है, प्लस और माइनस। अब प्लस और माइनस ये हमारा किस क्वाड्रेंट में चला जाएगा, तो हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो ये हमारा जो complex numbers दिया हुआ है वो किस क्वाड्रेंट में चला जाएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। और फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा क्या होता है, टेन निगेटिव। तो यहाँ से हमारा थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस पाई बाई फोर। तो आपको ध्यान रखना है कि किस क्वाड्रेंट में ये है। तो यहाँ से देख लेंगे z is equal to क्या दिया हुआ था, वन माइनस आयोटा। तो यहाँ से ये प्लस और माइनस, और प्लस माइनस किस क्वाड्रेंट को दर्शाता है, फोर्थ क्वाड्रेंट को। और फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है हमारा टेन निगेटिव। तो थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस पाई बाई फोर। अब हम क्या करेंगे, z को पोलर फॉर्म में लिखेंगे। हमारा फॉर्मेट क्या है, r cos theta plus iota sine theta. तो हमारा r का वैल्यू क्या आया है, root two cos minus pi by four plus iota sine minus pi by four. तो ये जो हमारा रिप्रेजेंटेशन आया है ये हमारा क्या है, पोलर रिप्रेजेंटेशन है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पोलर फॉर्म में बदल सकते हैं किसी भी complex numbers को। तो बस आपको इसमें r और थीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है और क्या कर देनी है, पुट कर देनी है। पोलर फॉर्म में बदलने का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। ये भी हमारे एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर सेवन है। तो हमें z क्या दिया हुआ है, root under three plus iota. तो यहाँ से हमारा x का वैल्यू क्या आ जाएगा, रूट थ्री, और y का वैल्यू क्या आ जाएगा, वन। तो हमारा z को किस फॉर्म में बदलना है, पोलर फॉर्म। तो पोलर फॉर्म का हमारा फॉर्मेट क्या होता है, R into cos theta plus iota sine theta. तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, आर निकाल लेंगे। तो हमारा आर निकालने का फॉर्मूला क्या है, root under x square plus y square. यहाँ पे हमारा जो है जेड इक्वल टू क्या जो है रूट थ्री प्लस आयोटा, तो ये दोनों प्लस प्लस है, प्लस प्लस मीन्स हमारा किस क्वाड्रेंट में आ जाएगा, फर्स्ट। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारा क्या होता है, पॉजिटिव। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर कोई चीज़ आ जाए तो हमें कोई टेंशन नहीं है, जो भी थीटा का वैल्यू आएगा वो हमारा पॉजिटिव में ही रहेगा। तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, रूट अंडर हमारा एक्स की वैल्यू क्या है, रूट थ्री का स्क्वायर, और वाई क्या है, वन का स्क्वायर। तो क्या आ जाएगा, three plus one equals root four. तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा, टू। तो यहाँ हमारा आर का वैल्यू क्या आ गया, टू। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, थीटा। तो थीटा का फॉर्मूला क्या है, tan inverse y upon x. तो थीटा इक्वल्स tan inverse हमारा y का वैल्यू क्या है, वन, और x का वैल्यू क्या है, रूट थ्री। टेन का किस एंगल पे हमारा वन बाई रूट थ्री आता है, तो हमारा पाई बाई सिक्स पे आता है। किस पे आता है, पाई बाई सिक्स। तो इसको क्या लिख सकते हैं, tan pi by six means thirty degree पे हमारा क्या होता है, टेन थर्टी क्या होता है, वन बाई रूट थ्री। तो वन बाई रूट थ्री क्या लिख सकते हैं, टेन पाई बाई सिक्स। तो यहाँ से हमारा थीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स। तो ये पॉजिटिव में ही रह जाएगा, क्यों, क्योंकि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। कैसे पता चला, यहाँ जेड जो भी complex numbers दिया दोनों प्लस प्लस है, मीन्स फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो हम क्या करेंगे, पोलर फॉर्म में इसको बदल देंगे। तो हमारा क्या है, आर, आर क्या आया है, टू कॉस थीटा का वैल्यू क्या है, pi by six plus iota sine theta, theta क्या है, पाई बाई सिक्स। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी भी complex numbers को पोलर फॉर्म में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। बस आपको थीटा का वैल्यू पुट करते वक्त क्या करना है, ध्यान रखना है कि वो किस क्वाड्रेंट में क्या करता है, लाई करता है, उस हिसाब से कन्वर्ट करके फिर यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे। बाकी मॉडुलस का तो सिंपल है, सीधे मैग्नीट्यूड निकाल देना है root under x square plus y square करके। तो हमारा एक्सरसाइज 5.2 में दो ही तरह का क्वेश्चन था, एक तो हमारा आर्गुमेंट निकालने का था, दूसरा हमारा पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने का था। तो आज के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching.